क्लास टैंथ के एक्सेसाइज 1.3 का कोशिन नमबर 1 है प्रोव देट रूट 5 इस इर्रेशनल तो कोशिन नमबर 1 के अंदर हमें ये प्रूफ करना है कि जो नमबर हमें रूट 5 गीवन है ये हमारा एक इर्रेशनल नमबर है तो सबसे पहले हम इसके अंदर इस्यूम कर लेंगे Let us assume to the contrary that रूट 5 is rational तो हम रूट 5 को opposite इस्यूम करेंगे कि रूट 5 हमारा एक रैशनल नमबर है और अगर ये हमारा एक रैशनल नमबर है तो इसे हम एक रैशनल नमबर के इक्वल भी लिख सकते हैं तो हम लिखेंगे root 5 equals to A upon B क्योंकि A upon B हमारा एक fraction की form में है और ये हमारा एक rational number है जहां A और B हमारे co-prime number है तो हम लिखेंगे A and B are co-prime और co-prime numbers वो numbers होते हैं जिनका SCF हमारा 1 होता है और rational number के अंदर जो हमारा denominator part होता है यानिके B not equals to 0 B की place पर हमारा 0 नहीं होना चाहिए तो अब हम नीचे लिखेंगे root 5 equals to A upon B और root 5 के upon में भी हम 1 लगा देंगे और इसके हम करेंगे cross multiply तो cross multiply करने पर हमारा आएगा B root 5 equals to A और अब हम दोनों साइट के square करेंगे squaring both side तो दोनों साइट का square करेंगे तो हम यह हो जाएगा B root 5 का square equals to A का square और अब हम इनके square open करेंगे तो B का square अगर हम करेंगे तो यह हो जाएगा B square और अगर हम root 5 का square करेंगे तो root 5 का जब हम square करेंगे तो root तो हमारा खतम हो जाएगा और जो root के अंदर हमें number given है वो अधरेटीद रह जाएगा यह हो जाएगा 5 और यह हो जाएगा A square इसे हम first मान लेंगे और अब हम लिखेंगे B square equals to A square हमारा 5 जो B square की multiply में है हम उसे equals to के दूसरे side ले जाएगे तो यह हो जाएगा A square upon 5 और अगर हम यहाँ पर देखें जो हमारा A है A square है A square के upon में 5 है तो इसका मलदब यह होता है जो हमारा A square है वो 5 से divisible है हम लिखेंगे A square is divisible by 5 A square हमारा 5 से divisible है और अगर हमारा A square 5 से divisible है तो A भी हमारा 5 से divisible होगा तो हम यहाँ पर लिखेंगे A is also divisible by 5 तो A भी हमारा 5 से divisible होगा तो अब हम यहाँ पर लेट करेंगे A equals to 5C जहाँ पर C हमारा कोई integer है तो हम लिखेंगे C is any integer C हमारा कोई integer होगा और अब हम A की value equation number first में put करेंगे तो हम यहाँ पर लिखेंगे on putting value of A in equation first और equation first हमारे पास है B square 5 equals to A square तो यह equation number first हमें given है तो हम यहाँ पर लिखेंगे B square 5 equals to तो हम A की जो value है उसे A square के अंदर put करेंगे तो यह हो जाएगा 5C का square तो यह हो जाएगा B square 5 equals to 5,5 जा 25C square और अगर हम यहाँ पर देखें 5 मंज़ा 5, 5,5 जा 25 तो यह हमारा 5 टाइम कट हो जाएगा तो यह हमारा बचेगा यहाँ पर B square equals to 5C square और अब हम 5 को B square के upon में ले जाएगे क्योंकि 5 जो हमारा C square की multiply में है और इसे हम equals to की दूसरी side ले जा रहे हैं तो यह B square के upon में जाएगा तो अब हम लिखेंगे B square upon 5 equals to C square और अगर हम यहाँ पर देखें जो B square है हमारा उसके upon में 5 है तो इसका मलब यह होता है कि B square हमारा 5 से divisible है अगर हमारा B square 5 से divisible है तो हम लिख सकते हैं B square is divisible by 5 और अगर हमारा B square 5 से divisible है तो हमारा B भी 5 से divisible होगा तो हम यहाँ पर लिखेंगे B is also divisible by 5 तो B भी हमारा 5 से divisible होगा अब हम यहाँ पर लिखेंगे by first and second by first and second तो अब हम यहाँ पर देखेंगे जो हमारा A square है वो 5 से divisible है यानि कि A square का हमारा factor 5 है अगर A square का factor हमारा 5 है तो A का factor भी हमारा 5 ही होगा लेकिन A और B के हमारे factor भी 5 है यानि B square का factor हमारा 5 है और अगर B square का factor हमारा 5 है तो B का factor भी हमारा 5 ही होगा लेकिन A और B के हमारे factor 1 था क्योंकि यह हमारे co-prime numbers है तो यह contradiction है क्योंकि हमारे A और B के factors जो थे वो 1 थे लेकिन हमने जो यहाँ पर solution किया उसके अंदर हमारे factor 5,5 A और B के तो यह क्या है यह हमारा contradiction है और यह contradiction किस वज़ा से है हमारे wrong assumption की वज़ा से है जो हमने assumption किया था वो हमारा wrong assumption था, तो हम उसे लिखेंगे, A and B having common factor 5, A और B के common factor हमारे 5 आ हैं, और ये contradiction है, तो इसे हम लिखेंगे, and this contradiction is a reason because of our incorrect तो यह जो हमारा contradiction या विरोधवास निकल कर आया है यह हमारा wrong assumption के वैसे हैं तो हम कह सकते हैं जो हमारा और रूट 5 है वह एक irrational नंबर है रूट 5 इस एक एर्रैशनल नंबर ये हमें परूफ करना था कि रूट 5 हमारा एक एक irrational number है